तो रेसलमेनिया खत्म होने के बाद जो एक सबसे बड़ा हॉट टेक था वो ये था कि कहीं डब्ल्यू डब्ल्यू वाले Roman Reigns की टाइटल रेन को कुछ एक्स्ट्रा लेंदी तो नहीं कर रहे हैं। तो मुझे लगा यार क्यों ना रेसलमेनिया खत्म हो इतने दिन हो चुके हैं तो क्यों ना एक बार इस टॉपिक पे डिस्कशन कर ही लिया जाए। So hello everyone and welcome back to new video. या ये वाली जो वीडियो है वो बाकी वीडियो से डिफरेंट होने वाले, कोई न्यूज़ रिपोर्ट रिपोर्ट बहुत झाम होता है उसमें, तो चलो वो तो कभी और डिस्कस करेंगे। लेकिन मुझे लगा क्यों ना Roman Reigns पे एक बार फिर से डिस्कशन किया जाए। उस बंदे की जो टाइटल रेन है हिस्टोरिक वो ऑलरेडी जा रही है, लेकिन क्या जो रोमन की टाइटल रेन है अब वो बोरिंग बन रही है, क्या जो रोमन है वो बोरिंग बन रहा है, क्या जो रोमन की टाइटल रेन है उसे एंड होना चाहिए। लेकिन इसको लेकर एक पॉजिटिव पॉइंट भी कि क्यों जो रोमन की ये वाली चैंपियनशिप रेन है वो कुछ ज्यादा कमाल की जा रही है, यानी कि ओवरऑल मिक्स मसाला Roman Reigns को लेकर थोड़ी पॉडकास्ट टाइप वाली फीलिंग, एडिटिंग वगैरह पे मत जाना, वो मैं जस्ट ऐसे ही कर दूंगा फालतू सी। तो <laughs> बस कान में ईयरबड्स लगा लो, हेडफोन लगा लो, शुरू करते हैं वीडियो को। So without wasting any time let's begin this video. अब देखो पहले बात करते हैं Roman Reigns के पूरे सिनेरियो के बारे में, करंटली चल क्या रहा है। रोमन ने रेसलमेनिया के अंदर चैंपियनशिप को रिटेन की है एंड डब्ल्यू डब्ल्यू के currently one of the biggest baby face the American Nightmare Cody Rhodes को उन्होंने हराया रेसलमेनिया के अंदर। अब देखो टू बी ऑनेस्ट अगर तुम लोग मेरे रेसलमेनिया वॉच अलोंग में साथ में देख रहे होगे तो उस टाइम मेरा रिएक्शन बहुत फ्रस्ट्रेटेड था यार, लिटरली। इवन अगर तुम देखोगे फैंस एक्सप्लोड हुए थे ट्विटर के ऊपर, रोमन के फैंस रोमन की तरफ ही थे, लेकिन कुछ रोमन के फैंस कोडी के लिए बुरा फील भी कर रहे थे। वो कहते हाँ रोमन जीता वो ठीक है। इवन जिन लोगों को नहीं पता, मैं भी एक बहुत बड़ा रोमन फैन हूँ, रोमन भक्त जो मर्जी कह लो, मैं कहता कि हाँ भाई ये बंदा एकदम कमाल है। लेकिन जब कोडी हारा ना वो एक्चुअल में फील हुआ कि यार नहीं इस बंदे के साथ ही गलत हुआ, इस बंदे को यहाँ तो जीतना चाहिए था। लेकिन चलो वो कहानी खत्म हुई, वो सीन खत्म हुआ Roman Reigns का। उसके बाद जो सीन है वो हम लोग देख रहे हैं क्या चल रहा है करंटली कंपनी के अंदर, कि शायद बैकलैश के प्रीमियम लाइव इवेंट को मिस करेंगे और इसके बाद जाके जो सऊदी अरेबिया का शो होने वाला है वहां पर जाके Roman Reigns अपीयर होंगे और वहां पे कोई जो मैच वैच है उसमें कंपीट करेंगे। ओवरऑल देख के पूरी पोजीशन ऐसी लग रही है कि हार्डली ऐसा चांस है कि रेसलमेनिया 40 से पहले Roman Reigns चैंपियनशिप हार जाएंगे। एक जो पॉसिबल चैलेंज है मुझे लग रहा है जो कि रोमन को डिथ्रोन कर सकता है, ऑफकोर्स मैं नाम लूंगा सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस का। लेकिन अगर डब्ल्यू डब्ल्यू कहानी ये देख रही है कि रेसलमेनिया 39 में कोडी हारे, अगले रेसलमेनिया 40 के अंदर पे बैक होगा, कोडी रोमन को हराएंगे, तो वो सीन मेरे हिसाब से ज्यादा डब्ल्यू डब्ल्यू जस्टिफाई करना चाह रही है। तो इसलिए देखने से ऐसा लग रहा है कि रेसलमेनिया 40 तक तो एटलीस्ट तुम्हें Roman Reigns को एज चैंपियन झेलना पड़ेगा या फिर एज चैंपियन एंजॉय करना पड़ेगा, जो मर्जी कह लो, यानी कि खुश होकर कहो नाराज होकर कहो, Roman Reigns is your undisputed champion. Just because title split हो सकती है वो एकदम डिफरेंट चीज है, लेकिन फिर भी Roman Reigns के पास एक चैंपियनशिप यानी यूनिवर्सल जो टाइटल है वो तो रहेगी। अब बड़ी बात ये, क्या चीजें बोरिंग हो रही हैं, क्या डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ एक्स्ट्रा लेंदी कर रही है रोमन की टाइटल रेन को, क्या इस चीज को यार फाइनली झाम को डब्ल्यू डब्ल्यू को एंड करना चाहिए। तो देखो टू बी ऑनेस्ट अब मेरा ओपिनियन रोमन की पूरी टाइटल रेन को लेकर हल्का सा बदला है। हाँ बोरिंग वाली जो चीज है वो फैक्टर क्यों है, because Roman appear हो नहीं रहे, लेकिन रेसलमेनिया के अंदर वो जो इंटेंसिटी रोमन लाए थे ना कोडी के खिलाफ, वो अलग लेवल की थी। मेरे कहने का मतलब ये कि अब उस इंसान को कौन हराता है ना, इसकी ज्यादा हाइप बन चुकी है रादर देन कौन चैंपियन बनता है। आई थिंक तुम लोग मेरे पॉइंट को गेस कर रहे होगे। रेसलमेनिया 39 के अंदर फिनिश द स्टोरी से ज्यादा बड़ा क्वेश्चन ये था, क्या Roman Reigns हारेगा? आई मीन तुम खुद सोचो, वहां जितने भी साठ सत्तर हजार ऑडियंस आई थी वो क्या देखने आई थी कि कोडी चैंपियन बनेंगे, that's a whole different thing. अरे मान लो चलो कोडी का आमना सामना कोफी के साथ में होता, मैं जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ, सब जानते हैं कि कोफी किंगस्टन मैच में हारते और कोडी रोड्स चैंपियन बन जाते, लेकिन वह ऑडियंस इससे ज्यादा कि कोडी चैंपियन बनेंगे या फिर नहीं, ये देखने आई थी कि कोडी रोमन को हरा पाएगा या फिर नहीं। यानी कि ओवरऑल यहाँ पर जो सिनेरियो है वो रोमन को लेकर ज्यादा है। कोडी यहीं किसी और से फ्यूड करते वो इतनी हाइप नहीं बनती कि वो रेसलमेनिया मेन इवेंट लेवल तक पहुंच जाए। हाइप तब बनी जब आपने रोमन का आमना सामना किया। आई थिंक तुम लोग समझ रहे हो मेरा जो कहने का पॉइंट है वो एक्चुअल में यहाँ पर क्या है। और हाँ, अब बात करें क्या Roman Reigns boring हो रहे हैं, तो देखो मेरे हिसाब से अब जो एंटिसिपेशन है वो इस चीज की और बढ़ रही है। तुम्हें जैसे मैंने कहा रोमन क्यों बोरिंग लग रहे हैं, वो बंदा शो को मिस कर रहा है, और जो मेनली रीजन ये भी कि रॉ के पास एज सच अपनी कोई चैंपियनशिप नहीं, तो वो जो थोड़ा कहते हैं ना कि अधूरापन सा फील होता है कि यार रॉ के पास भी तो एक वर्ल्ड टाइटल होनी चाहिए। गंथर अपना काम अच्छे से कर रहे हैं, हमारे यूएस चैंपियन ऑस्टिन थ्योरी अपना काम अच्छे से कर रहे हैं, लेकिन जब एक मेन वर्ल्ड टाइटल होती है तब लगता है कि ये लोग इसके पीछे भाग रहे हैं। लेकिन यस, मैं ये बात की गारंटी देता हूँ कि रोमन की टाइटल है ना बोरिंग नहीं बल्कि और इंटरेस्टिंग बन चुकी है। अब एक तो ये क्वेश्चन है कि Roman Reigns का एक हज़ार दिन सरपास करेंगे आप नहीं, लेकिन देखना जो एंटिसिपेशन है उसकी और तब बढ़ेगी जब रोमन एंड सेथ का आमना सामना होगा। पॉसिबली मान लो समर स्लैम का शो होता है या फिर कोई भी रॉयल रंबल का अगले साल का प्रीमियम लाइव इवेंट होता है, वहां एक बार फिर से हम डेफिनेटली डैम श्योर वो हाइप बनने वाली है कि Roman Reigns चैंपियनशिप को हारते हुए नजर आएंगे। तो अगर तुम्हारे दिमाग में स्टिल ये क्वेश्चन है कि Roman Reigns मुझे बोरिंग लग रहा है या फिर बाकियों को भी लग रहा है, तो एज सच वो चीज बोरिंग नहीं है, या फिर तुम्हें जो अगर वो चीज बोरिंग लग रही है तो अरे मैं कुल मिला के यही कहना चाह रहा हूं कि Roman is not boring right now. वो एंटिसिपेशन इस बात की है कि will Roman Reigns losing और नॉट. और हाँ, एक और चीज, क्या डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ एक्स्ट्रा लेंथी कर रही है चैंपियनशिप को? देखो मेरे हिसाब से अब डब्ल्यू डब्ल्यू अगर इसके आगे सौ दो सौ दिन या फिर तीन सौ दिन और बढ़ा रही है ना, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली। इसका मेन रीजन यहाँ पर यह कि चलो मैं मान लेता हूँ कि एक सेकंड के लिए रोमन की टाइटल रेन तुम यहाँ खत्म कर दोगे, तो एक बार फिर से किसी बंदे को एक हज़ार दिन तक ले जाना, उस बंदे को ऑडियंस एक्सेप्ट करेगी या फिर नहीं, यानी कि मॉडर्न डे हिस्ट्री के अंदर उस रिकॉर्ड को कायम करना ना वो सुनने में इंपॉसिबल है। I mean Roman Reigns को ऑडियंस इतना पसंद करेगी एज हील कैरेक्टर, वो डब्ल्यू डब्ल्यू ने भी खुद इमेजिन नहीं किया था। लेकिन जिस तरीके से चीजें एक्सप्लोर हुई हैं, जिस तरीके से रोमन ने अपने कैरेक्टर का एलिवेशन की है, उससे फैंस खुश हैं, तब जाके डब्ल्यू डब्ल्यू ने सोचा कि हाँ भाई इस बंदे को हम लोग मॉडर्न डे का एकदम you know कहते हैं ना ताबड़तोड़ रिकॉर्ड फायर वाली चीज करते हुए नजर आएंगे रोमन के साथ में, तो तब जाके रोमन इस पोजीशन के ऊपर है। So I don't think so कि डब्ल्यू डब्ल्यू अब चीजों को हिस्टोरिक नहीं बनाएगी। यहां से Roman Reigns की चैंपियनशिप रेन और लंबी जाने वाली एक तो पॉसिबल रीजन है ही। लेकिन जैसा मैं एक और बात कह रहा हूं कि हाँ भाई रोमन की टाइटल रेन बोरिंग नहीं है, एक्चुअल में अब थोड़ी और हाइप बन चुकी है इस चीज़ को लेकर। बाकी तुम लोग बताना कमेंट सेक्शन में कि आपके हिसाब से क्या रोमन बोरिंग है या फिर नहीं। आई थिंक मेरा जो पॉइंट है वो जस्टिफाई करता है मेरी पूरी स्टेटमेंट को। एंड आपके हिसाब से अब कौन होना चाहिए अगला champion? My prediction will be the visionary revolutionary Seth Rollins and the American Nightmare Cody Rhodes. बाकी तुम लोग बता रहे हैं। And that is it for today video. अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है फटाफट से इस वाली वीडियो को नीचे लाइक करो, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को करना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.